Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चालुक्य वंश के शासक कीर्तिवर्मन प्रथम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, जो कीर्तिवर्मन प्रथम है यह है बादामी के चालुक्यों का शासक था, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले भी चालुक्यों के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, तो आप पहले वाले वीडियोस को देखेंगे तो आपको ये वाला वीडियो भी समझ में आएगा, ठीक है। अब देखिएगा, जो ये चालुक्य राजवंश है ये दक्षिण भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था और चालुक्य है इनकी तीन शाखाएं थी, बादामी या वातापी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। अब जो, जो प्रमुख शाखा है वो है आपकी प्रमुख अर्थात मूल शाखा या फिर सबसे जो प्रारंभिक शाखा वो है बादामी के चालुक्य। तो देखिएगा, हमने आपको चालुक्यों के बारे में पहले बताया है और जो बादामी के चालुक्य हैं उनके जो प्रथम शासक थे पुलकेशिन प्रथम, जिन्होंने बादामी के चालुक्य वंश की स्थापना की, उस पर भी हमने वीडियो बनाया है। अब जो आपका ये जो पुलकेशिन प्रथम है ये रणराग का पुत्र था और इसने बादामी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी और ये प्रथम ऐसा शासक था जिसने चालुक्य वंश के शाखा को सामंतों से मुक्ति दिलाई थी, ठीक है ना। तो अब जो पुलकेशिन प्रथम है इसके दो पुत्र थे, कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश, जिसमें से कीर्तिवर्मन प्रथम है वह है बादामी के चालुक्य वंश का शासक बनता है, ठीक है। तो देखिएगा, हम इस वीडियो में कीर्तिवर्मन प्रथम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब देखिएगा, जो कीर्तिवर्मन प्रथम है यह है पुलकेशिन प्रथम का पुत्र था। तो पुलकेशिन प्रथम की मृत्यु के बाद कीर्तिवर्मन प्रथम यह शासक बनता है। कब बनता है? पाँच सौ छियासठ से पाँच सौ अट्ठानवे ईस्वी तक ये शासक रहता है। इसने अपने पैतृक साम्राज्य को और भी अधिक विस्तृत किया था। अर्थात जो कीर्तिवर्मन प्रथम है यह है जो साम्राज्यवादी इसकी नीति थी, या साम्राज्य का विस्तार करने वाला शासक था। अब देखिएगा, जो कीर्तिवर्मन प्रथम है इसका एक महाकूट स्तंभ लेख है जिससे जो कीर्तिवर्मन प्रथम है इसके बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है और बादामी के चालुक्यों के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। अब देखिएगा, जो कीर्तिवर्मन प्रथम है इसका पुत्र था पुलकेशिन सेकंड और जो पुलकेशिन सेकंड है ये बादामी के चालुक्यों का सबसे शक्तिशाली शासक भी था। और जो पुलकेशिन सेकंड है इसका ऐहोल अभिलेख प्राप्त होता है, जिससे हमें चालुक्यों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो जो ये ऐहोल अभिलेख है, इसके बारे में भी हमने पहले वीडियो बनाया है और थोड़ा सा आपको और भी बता देती हूँ, क्योंकि जो ऐहोल अभिलेख है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बार पूछ लेते हैं ऐहोल अभिलेख है किसका है, ये पुलकेशिन सेकंड का है और इसके जो रचनाकार हैं वो कौन थे, वो रचयिता थे इसके रविकिर्ती, और रविकिर्ती हैं वो जैन विद्वान थे। और जो आपका ऐहोल अभिलेख है ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है तथा ये कर्नाटक के बीजापुर में स्थित है। ठीक है, अब देखिएगा जो ऐहोल अभिलेख है इससे हमें पुलकेशिन सेकंड के हाथों जो हर्षवर्धन की पराजय हुई थी उसका वर्णन तो मिलता ही मिलता है, उसके साथ ही साथ कीर्तिवर्मन के बारे में भी पता चलता है। और इससे क्या पता चलता है कि कीर्तिवर्मन है, कीर्ति कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसने बनवासी के कदम्ब, ठीक है, तो बनवासी कहाँ पे है, कर्नाटक में, तो वहाँ के वो जो कदम्ब राजवंश था, जो कोई शाही राजवंश था जो इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण था, और कोंकण के मौर्य थे, अब कोंकण का महाराष्ट्र में, और बल्लरी कर्नूल क्षेत्र के जो नलवंशीय शासक हैं इनको पराजित कर उनके राज्यों को जीत लिया था। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें ऐहोल अभिलेख से प्राप्त होती है। तो ऐहोल अभिलेख से पता चलता है कि कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसने बनवासी के कदम्बों, कोंकण के मौर्यों तथा बलूरी क्षेत्र के नलवंशीय शासकों को हराया था और उनके राज्यों को इसने जीत लिया था। तो इससे हमें पता भी चलता है कि इसका जो साम्राज्य विस्तार है वह काफ़ी हो गया था। अब देखिएगा इस लेख के अनुसार वह नलों, मौर्यों तथा कदम्बों के लिए कालरात्रि के समान था। कौन? कीर्तिवर्मन प्रथम। वह पर स्त्री से विमुख हो गया था तथापि शत्रु की राजलक्ष्मी लक्ष्मी से उसे आकर्षित किया। अपने पराक्रम से उसने विजयश्री को प्राप्त किया। मदमस्त हाथी के समान उसने कदम्ब वंश को कदम्ब वृक्ष की भांति उखाड़ फेंका, अर्थात उसने कदम्ब वंश को जीत लिया था। इससे स्पष्ट होता है कि उसकी सबसे महत्वपूर्ण विजय कदम्बों को जीतना थी। ठीक है, उसके द्वारा जीता गया कदम्ब शासक संभवतः है अजय वर्मा था। कदम्बों की राजधानी बनवासी थी, ठीक है, जो कर्नाटक में थी। और नलवंश के लोग नलवाड़ी में शासन करते थे। यह नलवाड़ी आधुनिक वेलारी अर्थात कन्नूर जिलों की भूमि में फैला हुआ था। इस वंश का एक लेख बस्तर, जो मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित पैड़ागढ़ नामक स्थान से मिला है। इससे पता चलता है कि पांचवीं शताब्दी के अंतिम चरण में इस वंश को अनेक ध्वंसात्मक परिवर्तन झेलने पड़े थे। इससे पता चलता है कि चालुक्यों के आक्रमण से ही यह ध्वंस हुआ होगा, अर्थात कदम्बों को पूरी तरह से चालुक्यों ने जीत लिया था।
मौर्यों का कोंकण प्रदेश पर शासन था। उनकी राजधानी पुरी, जो एलिफेंटा के समीप स्थित धारापुरी को पश्चिमी समुद्र की लक्ष्मी कहा गया था। ऐहोल लेख में कहा गया है कि कीर्तिवर्मन ने कदम्बों के एक संघ को भंग कर दिया था। इस संघ में कदम्बों के अलावा गंग तथा सेंद्रक वंशों के शासक सम्मिलित थे। नल, मौर्यों तथा कदम्बों आदि को जीतकर चालुक्य सत्ता का चतुर्दिक विस्तार इसने किया था। अब देखिएगा जो ये आपका कीर्तिवर्मन प्रथम है, यह है इसका विस्तृत साम्राज्य आधुनिक महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश आदि के भूभाग शामिल थे इसमें। और अपनी महानता के अनुरूप उसने सत्याश्रय और पृथ्वी वल्लभ आदि उपाधियां ग्रहण की थी तथा इसने वैदिक यज्ञ भी किए थे। तो देखिएगा जो सत्याश्रय, पृथ्वी वल्लभ ऐसी उपाधियां इसके पिता पुलकेशिन प्रथम ने भी धारण की थी, हमने आपको पहले भी बताया है। और जो वैदिक यज्ञ है ये कीर्तिवर्मन प्रथम ने किए थे। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसे वातापी का प्रथम निर्माता भी कहा गया है। इससे स्पष्ट होता है कि उसने इस नगर को सुंदर मंदिरों तथा भवनों से सजाया था। ठीक है। और बादामी में जो गुहा मंदिर हैं उनका निर्माण भी कीर्तिवर्मन ने करवाया था। तो गुहा मंदिर क्या होते हैं? गुफाओं को जो काट छाट कर जो मंदिर बनाए जाते हैं, जो प्राचीन कालीन मंदिर है, उनको गुहा मंदिर भी कहा गया है। तो जो बादामी है इसमें गुहा मंदिरों का निर्माण भी कीर्तिवर्मन ने ही करवाया था। तो जो आ, मतलब चालुक्यों के पहले जो राजधानी थी वो वातापी थी, उसमें उसका जो आधुनिक नाम है वो बादामी हो गया है, इसलिए इनको वातापी और बादामी के चालुक्य कहा गया है। ठीक है। अब देखिएगा जो कीर्तिवर्मन प्रथम का जो महाकूट स्तंभ लेख है, इससे बादामी के चालुक्यों के बारे में तो पता चलता ही चलता है। इस स्तंभ लेख से जो कीर्तिवर्मन प्रथम है इसको अग्निष्टोम अग्नि ओष्टम यज्ञ करने वाला भी कहा गया है। ठीक है। तो ये जो आपका महाकूट स्तंभ लेख है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि चालुक्यों की जानकारी के स्रोतों में कौन-कौन से स्रोत हैं और जो महाकूट स्तंभ लेख है या ऐहोल स्तंभ लेख है ये किसका है। तो ऐहोल अभिलेख जो स्तंभ अभिलेख है वो पुलकेशिन सेकंड का और महाकूट है ये है कीर्तिवर्मन प्रथम का है। तो देखिएगा आगे के वीडियो में हम आपको कल्याणी सॉरी बादामी या फिर वातापी के अन्य चालुक्य शासकों के बारे में भी बताएंगे। और जो भी वीडियोस हम लोग बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो वीडियोज़ को आप बार-बार देखें। और यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।